एक लड़की को किड्नैप कर ले जाता है उसमें से जो किड्नैपर था यह उस लड़की को जानता था दूसरा किड्नैपर बहुती जादा डेंजरस उस वज़े से इस movie में बहुत सरी complications होती है Hello friends, आज वे आपको Kidnapping Stella ये 2019 की एक thriller German movie explain करने वाला हो इसके अलग-अलग situation आपको हमेशे आपकी seat के age पर रखेंगे तो अंदर इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अब बिना किसी देरी के explanation start करते है movie start होती है और हम दो लोगों को shopping करता देखते है पर इस shopping बहुत ही अजीब तरीके से थी है इसमें drilling के सामान थे एक room को soundproof करने के लिए बहुत सारा सामान इन्होंने buy किया गर में आने के बाद इन्होंने एक room को soundproof create कर दिया उसमें एक bed भी लगा दिया जंगल में एक location के पास जाकर उसे हो mark करकर आते है उनके पास एक van थी जिसे भी वो फिर से soundproof बनाते है इनके bag में हम देख सकते हैं यह रसीर पट्टी इस तरीके की चीज़े थी यह दोनों फिर ready हुए अपने van में एक जगा पर वो नज़र रखते है इन्होंने अपने mask वेग्राबेन है और एक लड़ी की जब यहाँ से जा रही थी तो उसे वो किर्णाप कर लेते है गाड़ी में ले जात कर उसके हार पर बांदेते है लास सीन्स में हमने इनका जो place देखा था जिस room को इन्होंने soundproof बना है बेड लगा है इस room में उन्होंने इस लड़की को डाल दिया हैंड का उस वेगर लगा और इसे वो पुरी तरीके से बांदेते है उन्होंने उसके थोड़े से गपड़े निकाले और उसके फोटो ले लिए जबरदस्ति उससे दूसरे कपड़े पहना लेते है उस बेचारे ने बहुत स्टगर किया पर वो कुछ कर नहीं पाई इसके बाद room में बन करकर वहां से चले गए एक किर्णैबर थोड़ी दिर में फिर से उस लड़की के पास है और कहता है तुम्हारे फादर का नंबर और इमेल मुझे दो तुम्हारे बदले में हमें बहुत सारे पैसे चाहिए है अगर उन्होंने दे दिये तुम बहुत ही सही सलामत रहोगी थोड़े टाइम में फिर से अपने घर पहुच जाओगे ये इमेल आड्रेस नंबर लेने के बाद ये दोनों फिर से बाहर आए इन दो की नैबल्स में से जिसको ज़्यादा एक्सपिरियंस नहीं था उसका नाम था टॉम और जिसे बहुत सारा एक्सपिरियंस था वो प्रिजन बहुत बाद जाकर आया था इसका नाम था विक विक टॉम से बुच्छता है क्या तुम डर है हो सब कुछ ठीक हो जाएगा ये उन्होंने फिर स्टेला का मोबाइल लेकर उसे बन कर दिया स्टेला के फादर को इमेल वेज़ते हैं कि हमें उसे पानी वेगरा देना पड़ेगा विक टॉम से घरता है अब हमें तुम्हें खिलाना भिलाना पड़ेगा इस वज़े से तुम्हारे मौट से में कलॉट निकालने वालाओ अगर तुम चिलाए तो तुम्हें बेहोश करकर किसी अलग तरीके से हम जिन्दा रखेंगे वैसे भी तुम्हारे चिक किसी को भी सुनाए नहीं देगी एप पुरा रूम सौंट प्रूफ है स्टेला ने इसके लिए नौर किया जब उसके माउट से पट्टी निकाले जाती है तो जोर से चिलाने लग गई थी है फिर से उसका मूँ वो बन कर देता है विक ने उसे समझा कि हम दो ही लोग है जो तुम्हें हेल्प कर सकता है इसलिए चिलाओ मत फिर उसे पानी में गरा पिलाता है कियता है कि अगर तुम्हें टॉलेट की जरूरत होगी तो एक नमबर दो नमबर इस तरह के से हाथ से हमें बोल देना सिलाओ को टॉलेट करना था तो अपने फिंगर से उसे उसे बता देती है यही बर बेट पर उसे है करना पड़ता है बैचारी बहुत रो रही थी यह सारी चीज़े करने के बाद टॉम को हम ज़रा डिस्टब देखते है यह बात विक ने जान ली थी बुझता है तुम खाना क्यों नहीं खा रहे है टॉम ने कहा कि मेरा मूर नहीं है विक कहता है तुम्हें सही तरीके से अपना ख्याल रगना पड़ेगा वरना हम प्लान को अंजाम नहीं दे पाएंगे टॉम फिर भी खानी रहा था तो जबर दरस्ते उसके मूँ में वो खाना बरता है विक ने उसे कहा कि हमने सब कुछ प्लानिंग किये सारी जीज़े परफेक्ट हो रही है पर फिर भी तुम अपने आप पर डाउट करे हो तुम्हें लगता है कि अंसक्सेस्फूल हो जाएगा इसी वज़े से तुम खाना नहीं खा रहे थे मेरे साथ बोलो कि हम इसे करकर रहेंगे टॉम भी यही जीज़ रिपीट करता है विक के रूम से बाहर जाने के बाद स्टेला की फोटो देखकर वो सैड हो रहा था उसकी तकलिब उससे देखी नहीं जा रही थी वो स्टेला से मिलने के लिए गया वो से कहती है कि उसे फूप करना है तो इस वज़े से उसके हैंडकप अब उसे निकालने पड़ेंगे वो यह निकालता है उस पर गन निकालता है यानि को कुछ करना पाए स्टेला कहती है कि प्लीज उस तरफ देखो वो इस तरीके से यह सब नहीं कर सकती है उसने बहुत रिक्वेस्ट की तो टॉम अलग डारेक्शन में देख लेता है स्टेला ने बकेट लेकर जोर सुर से मारा इससे उसकी गन नीचे गिर गई थी स्टेला ने जल्दी से इसे उठा लिया वो कहती है यह मुझे जल्दी से तुमारी कीज दो टॉम उसके पास आ रहा था उससे गन शिनने की कोशिश करता है पर स्टेला ने गन को शूट कर दिया यही पर उसका मास्क भी हो निकाल लेती है वो एक्चुल में टॉम को जानती थी वो उससे देखकर सप्राइस्ट हो गी उससे बुछ थी कि तुमने इस सब किया क्यो टॉम कहता कि तुमने मेरी जिन्दगी बरबाद किये तुम्हें आपसे नहीं जा सकते तुम्हारी गन मुझे दे तो स्टेला कहती कि प्लीज रूख शा मुझे तुम्हें कुछ कहना है पर इससे पहले टॉम ने स्टेला से उसकी गन ले लिए जल्दी इससे फेस बान देता है टॉम ने कहा कि यह सब तुम्हारे फॉल्ट है तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था तुम्हें इसने वान किया कि अगर विक को इसके बार में पता चला तो हम दोनों को मार डालेगा थोड़ी दर में विक फिर से वापस आया अब तक स्टेला के फादर पैसे देने के लिए माने नहीं थे इस वाज़े से अब विक के बास एक अलग प्लान था वो टॉम से रता है कल का दिन जड़ा एक्जास्टिंग होगा इसके लिए हमें रेडी होना पड़ेगा अगरे दिन वो स्टेला के रूम में जाकर कैमेरा विक लगा कराते है विक ने स्टेला से का कि अब हम तुमें सेड़ेटू देंगे इससे प्रोसेस बहुत ही इजी हो जाएगा उनका प्लान था कि वीडियो में लाइव स्टेला का फिंगर करकर ये वीडियो उसके फादर को भेजेंगे जिससे उड़ा रकर इन्हें सारे वैसे दे देंगे स्टेला जोब रियलाइस करती है तो बहुत जादा डर जाती है उसके माउट से पट्टी निकालने के बाद स्टेला ने कहा कि फादर मुझे पता है कि हम दोनों बहुत जगरते थे पर प्लीज मुझे बचा लो मैं प्रिग्नन्ट हूँ प्लीज मुझे बचा लो ये सुनने के बाद टॉम वीक से कहता है कि ये वीडियो बहुत ही अच्छी बन गई है अब उसका फिंगर कट करने के हमें कोई भी जरूरत नहीं है टॉम ने स्टेला को बालवाल बचा लिया अगली दिन स्टेला को फेड करने के लिए दोनों फेर से वहा है वीक उसे फेड कर रहा था तो स्टेला कहती है कि मुझे उस दूसरे से खाना खाना है वीक उसके बाद मानता नहीं स्टेला ने नीचे देखा तो कल उसने टॉम को शूट किया था तो उसके बुलेट का कवर नीचे पढ़ा हुआ था अगर वीक को इसके बाद में पता चलता है तो ये दोनों ट्रबल में थे टॉम इसके पास जाकर इसे उठाने की कोशिश करता है पर वीक कहता है कि तुमें कर क्या रहे हो उसे पास आने नहीं दे रहा था स्टेला का खाना हो जाने के बाद बुलेट कवर के पास स्पून पढ़ा हुआ था इसे उठाने के बाहने टॉम इस बुलेट कवर को उठा लेता है बहार आने के बाद वीक ने टॉम से पुछा कि तुम नर्वस लग रहे हो ऐसा क्या हुआ है टॉम कहता है कि इसा कुछ भी नहीं है टॉम फे जल्दी से टॉलेट किया बुलेट कवर को फ्लश करने को ट्राय करता है पर इस फ्लश हो नहीं रहा था उसे बहुत टाइम लग रहा था तो वीक पुछता है कि हुआ क्या है वीक के प्रेशर में इस बुलेट कवर को निगर लेता है विक के आज़े चले जाने के बाद Tom Stella के पास है पुछता है तुमने ऐसा क्यीं कहा कि तुम प्रेइगनेंट हो Stella कहती कि मैं actual मैं प्रेइगनेंट हू और ये बेवी तुम्हारा है वो उसकी बार माननी रहा था तो Stella ने कहा कि मेरे पास आओ मेरे पेट को फील करो ये फील करकर टॉम ने उसे बुझा कि तुमने मुझे इसके बारे में बता है क्यों नहीं स्टेला कहती कि कभी भी तुम डिपेंडेबल नहीं थे जब भी तुम भाग जाते थे तुम्हारे जेल में जाने के बाद मुझे पता चला कि मैं प्रेइन अंट हो, मुझे लगा कि इस बेवी को तुम्हारे साहे से दूर रखना ही सही बात होगी स्टेला बुछती कि तुमने मुझे ही क्यों चूज किया था टॉम कहता कि मैं और मेरा पाटनर जेल में मिले थे हमने वही पर किड्नापिंगी ब्लाइनिंग की थे और मैंने तुम्हार नाम सेजेस्ट किया था मैं तुम पर बहुत जादा गुसा था तुम जेल में मुझे एक बार भी मिलने के लिए नहीं आई बीना कुछ बताए मेरे लाइफ से चली गए अब मुझे तुम जुट भी कह रही हो स्टेला कहती कि मेरे मोबाइल में देखो उसमें रिपोर्ट है टॉम जाकर स्टेला का मोबाइल आन करने वाला था पर उसने रियलाइस किया कि अगर स्टेला का मोबाइल आन होता है तो बुलिस को इसके लोकेशन पता चल जाएगी तो इसने ओफ कर दिया अचाना से स्टेला को उल्टी आने लग गई थी उसके पास आया, उसके हाथ वेगरा निकाल दिया यह उल्टी वेगरा हो कर दिया और एक दुसरे के बहुत करीब आ गई थे वो उसके साथ इंटिमेट होने वाला था पस स्टेला ने बहुत चाला किसे उसके हैंड को कफ कर दिया वो यहां से भागने की कोशिश करती है पर एक पूरा प्लेस लॉक्ट था इसके चावी उसके पास नहीं थी वो उसके अपना मॉबाइल लेकर पुलिस को कॉल किया पुलिस को उसे ढूरने के लिए उसके लोकेशन की जरूरत थी पस स्टेला को इसके बार में पता नहीं था वो रियलाइस करती है कि कीज चाहिट टॉम के पास है टॉम से कीज नीचे गिर गई थी वो उसे पाने की कोशिश कर रहा था इस्टेला ने देखा और फोन कट करकर उसके पास पहुच रही थी टॉम अपनी हदकर्यों से निकलने के बहुत कोशिश करता है इन निकल भी रही थी स्टेला जब कीज लेने के लिए उसके पास आई तो जल्दी से हैंकप से निकल कर उसके मूँ पर जोर से मारता है इसे ओब बेहोश हो गई थी उसे फिर से उसने बान लिया स्टेला को मारने के बाद टॉम को बुरा लगता है आज जब विग घर पर आया तो करता है कि स्टेला के फादर अब पैसे देने वाले है अब हमें सिर्फ एक काम है कल हम जाएंगे और पैसे लेकर आएंगे ये दोनों आज बहुत ही खुशत है पैसे लेकर क्या करेंगे इसकी ब्लानिंग बनाने लग जाते है अगली दिन विग ने टॉम से कहा कि जाकर गाड़ी को तुम रेडी करो वो स्टेला को लेने के लिए उसके हैंग काउस फिगरा निकाले तब ही वो स्टेला के बास मोबाइल नोटिस करता है ये अब आन था उसने हिस्टी देखी तो पुलिस को क्या किया है ये सारी चेज वो फिगरार नहीं कर पाता कि स्टेला के बास मोबाइल आया गयसे है वी आसे निकली गयसे थी स्टेला के बास मोबाइल एक ही केस में आ सकता है जब टॉम नोशे दिया पर उस्टेला को बहुत मारा जो भी हुआ था यह सब कुछ सच्छ स्टेला उसे बता देती है इस स्टेला को कंफर्म करने के लिए स्टेला ने टॉम पर जो गोली चलाई थी यह वांस में वीक को मिल जाती है इसी की पैरलल में हम देखते है कि टॉम जब गाड़ी को रेडी कर रहा था तो स्टेला के सामने उसके प्रेगनेंसी की टेस्ट उसे मिली इस रिपोर्ट से वो कंफर्म हो गया था कि स्टेला एक्ट्वर में प्रेगनेंट है उसे अब तक सारे चीज़े जूट लग रही थी यह जानने के बाद वो और भी जादा कंफियूस दो किया कि अब उसे करना क्या चाहिए स्टेला को फिर से बान कर विक टॉम से बुछता है मुझे एक बात बता तुमने उसे चूज क्यों किया था टॉम कहता है क्यों रीच थी और हम दोनों ने मिलकर चूज किया था मैंने सिर्फ तुमें उसकी इमेज दिखाई थी विक ने टॉम से का हमें एक दूसरे के साथ ओनेश सुना चाहिए हम कोई भी जीज एक दूसरे से चिपाएंगे नहीं टॉम भी इसके लिए हा कहता है विक को पता था कि वो टॉम पर ट्रस नहीं कर सकता यह दोनों फिर स्टिला के पास आये उसे बेहुशकर गर गाड़ी में रखकर एक लोकेशन पर लेकर आते हैं नदी के पास एक घर में उन्होंने इसे बंद कर दिया था इनका प्रिवेशली प्लान था कि जब स्टिला को होश आएगा तो उसके पास चावी होके वह अपने आपको खोल कर यहां से चली जाएगी पर अब वीक ने ब्लान चेंज कर दिया था वह कहता है अब हमारे पास चावी होके और तुम मेरे साथ चल रहे हो टॉम जड़ा वरीड हो जाता है पर वीक को शक ना जा पाए इस वाज़े सूसूस के साथ जाना पड़ा यह जब अपने ट्रै कियो हुए लोकेशन पर आए तो वहाँ पर कोई भी नहीं था आस पास कही भी पैसे दिक नहीं रहे थे टॉम ने कहा कि शायद हुए फ्रेम किया जा रहा है पर वीक कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैंने पहले ही लोकेशन चेंज कर दी थी मुझे तुमारे और स्टेला के बारे में सब कुछ पता है मैं तुम पहले जास दिया था तुम अगर मुझे अनेसली सब कुछ बता देते है तो तुम बज जाते है और स्टेला और इसके बज्चे को मैं मार दोंगा और इसके जिमेदार तुम हो वीक टॉम को शूट करने ही वाला था पर टॉम ने उस पर हमला करकर वहां से भाग जाता है भागते भागते वीक ने दूर से उस पर गोली चलाए वो होट हो गया था पर फिर भी जल्दी से आज से भाग जाता है वीक ने फिर जो अलग लोकेशन सिलेक की थी वहाँ से पैसे वो लेकर आता है उसका प्लान सक्सेस्फुल हो चुका था रात में उस्टेला को मारने के लिए आया वो से कहता है मैं तुम्हें एक मेडिसन दूँगा जिसे तुम्हारी डेथ होगी पर तुम कुछ भी फील नहीं करोगी वो से देने ही वाला था पर भीचे से आकर टॉम ने उस पर हमला कर दिया वो जखमी था पर स्टेला को बजाने के लिए हापर आ गया था वीक के बाजगन थी तो फिर जो सिचेशन को कंट्रोल कर लेता है टॉम को और एक गुली मारता है वो टॉम से कहता है कि तुमने सारी चीज़े बरबाद कर दी उसे फाइनल गुली हो मारने वाला था तब स्टेला ने उसके पेर पर मार कर उसे नीचे गिरा दिया वीक की गंड टॉम ने उठा ली और उससे शूट करकर मार देता है टॉम इंजोर था इस वज़े सो बेहोश हो गया स्टेला की कफस की कीजी वीक के पास थी टॉम ने बहुत स्ट्रगल किया और फाइनली उसे वो दे देता है स्टेला ने अपने आपको छुरुआ लिया पर टॉम की अपडेत हो चुकी थी वो बाहर आई गाड़ी में बैठी तो उसे सारे पैसे मिल जाते है स्टेला की अपने फादर के साथ बनती नहीं थी वो किड्नाप हुई पर फिर भी फादर उसे पैसे नहीं देने वाले थे अब वो उनके बास वापस नहीं जा सकती है ये पैसे लेकर वो एक न्यू स्टार्ट कर दिया इसे के साथ इस मूवी का एंड हो जाता है